नमस्ते दोस्तों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग टेस्ट करने वाले हैं Moto Edge 50 neo का 5G compatibility. यहाँ पे हम लोगों ने एयरटेल और जियो का सिम लगाया है और देखेंगे यहाँ पे 5G का पूरा पूरा सपोर्ट मिल रहा है कि नहीं। साथ ही में यहाँ पे बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि कॉल करते वक्त 5G से क्या 4G network पे स्विच कर जाता है, वो भी चीज़ हम लोग चेक करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो चलिए ज़्यादा देरी न करके शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पे मैंने दोनों सिम लगाया है, जियो का और एक एयरटेल का। देख सकते हैं दोनों सिम यहाँ पे दिखा रहा है और यहाँ पे फ़िलहाल मोबाइल डेटा जो है जियो का यूज़ हो रहा है। और अगर आप लोग ऊपर पे देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को 5G का सिंबल देखने को मिल जाएगा। देख सकते हो सिर्फ 5G नहीं 5G plus यहाँ पे शो कर रहा है। इसका मतलब जियो का 5G यहाँ पे प्रॉपरली सपोर्ट कर रहा है। और एक चीज़ आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, जियो के अंदर अगर आप लोग जाएंगे सिम के अंदर तो यहाँ पे नीचे की तरफ देखेंगे तो वीओ 5G यहाँ पे आप लोगों को लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, यानी कि VONR का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और एयरटेल के अंदर अगर आप लोग जाएंगे तो यहाँ पे लेकिन वीओ 5G का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो ये चीज़ यहाँ पे है ऐसा। तो अभी हम लोग पहले स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। तो जियो का सिम फर्स्ट में सिलेक्टेड है तो जियो का स्पीड टेस्ट देख लेते हैं कैसा रहता है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो जियो का डाउनलोड स्पीड तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो अपलोड स्पीड है वो काफ़ी कम यहाँ पे दिखा रहा है। हालांकि 5G ऊपर में पूरा पूरा यहाँ पे चल रहा है, जैसे कि आप लोग देख पाएंगे 5G के अंदर कोई भी कमी नहीं है। फिर भी यहाँ पे जियो का जो डाउनलोड स्पीड जो है वो ठीक है, लेकिन अपलोड स्पीड थोड़ा सा कम है। एयरटेल पे हम लोग स्विच करते हैं और इसके बाद हम लोग दोबारा एक बार स्पीड टेस्ट करके देख लेते हैं। अभी एयरटेल का जो स्पीड है देख सकते हो डाउनलोड स्पीड सिमिलर है, लेकिन जो अपलोड स्पीड है वो यहाँ पे थोड़ा सा बेटर देखने को मिलता है। अभी दोबारा हम लोग इसको एक बार स्विच मारते हैं और देखते हैं कि जियो के अंदर ये जो अपलोड स्पीड है इसमें चेंजेस आता है कि नहीं। जैसे कि आप लोग देख सकते हो इस बार जियो का जो अपलोड स्पीड है थोड़ा सा बेटर है, लेकिन फिर भी एयरटेल के कंपैरिजन में कम ही यहाँ पे देखने को मिलता है। तो दोनों में ही 5G का सपोर्ट प्रॉपरली हो रहा है और दोनों सिम के अंदर 5G support है, इसका कोई भी दिक्कत आप लोगों को नहीं मिलेगा। अभी बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि यहाँ पे कॉलिंग के टाइम में क्या नेटवर्क जो है 5G से 4G पे स्विच हो जाता है। तो यहाँ पे एयरटेल का क्योंकि VONR या वीओ 5G का सपोर्ट नहीं है तो डेफिनेटली एयरटेल के अंदर वो 4G पे स्विच हो ही जाएगा, क्योंकि जियो के अंदर यहाँ पे वीओ 5G दिखा रहा है। तो जियो 5G के अंदर टेस्ट करेंगे कि यहाँ पे कॉलिंग के टाइम जो नेटवर्क स्पीड है वो कम होता है कि नहीं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जियो से मैं कॉल कर रहा हूँ और अभी इसको बैकग्राउंड में मिनिमाइज कर दिया है। यहाँ पे ऊपर में देख पाओगे आप लोग कॉल रनिंग है। अभी हम लोग यहाँ पे एक स्पीड टेस्ट करते हैं।
हालांकि यहाँ पे ऊपर में ऑलरेडी मैं देख पा रहा हूँ कि ऑलरेडी LTE हो गया है। यहाँ पे calling के टाइम LTE हो गया है और स्पीड भी देख सकते हो ड्रास्टिकली यहाँ पे चेंज हो गया है। कहाँ 380 Mbps था, वहाँ से आके ऑलमोस्ट 10 टाइम्स यहाँ पे जो स्पीड है वो डिक्रीज़ हो गया है। हालांकि जो अपलोड स्पीड है, अपलोड स्पीड कांस्टेंट दिखा रहा है, यानी कि 5G के अंदर भी कुछ खास अपलोड स्पीड नहीं था, लेकिन यहाँ पे 4G होने के बाद भी अपलोड स्पीड जो है सिमिलर दिखा रहा है। तो अगर आप लोग अपलोडिंग का कुछ काम कर रहे हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा, लेकिन अगर आप लोग कोई गेमिंग वगैरह कर रहे हैं या फिर कोई डाउनलोड का काम कर रहे हैं तो कॉल आ जाता है, उस टाइम पे आपका नेटवर्क स्पीड जो है काफ़ी ज़्यादा डिग्रेड हो जाएगा। इवन यहाँ पे जियो का 5G VONR support होने के बाद भी ये दिक्कत हो रहा है। लेकिन ये जो चीज़ है ये मैंने आईफोन्स के साथ भी ट्राई किया था। आईफोन में भी जब आप लोग कॉल करते हैं तो नेटवर्क जो है 4G पे स्विच हो जाता है। तो अभी ये जियो का प्रॉब्लम हो सकता है, फ्यूचर में हो सकता है जियो इस चीज़ को फिक्स कर दे। अगर आपके नॉलेज में कोई ऐसा फ़ोन है जो calling के टाइम में ऐसे 5G से 4G पे स्विच नहीं करता है तो वो आप लोग कमेंट में बता सकते हैं। मैंने अभी तक कोई फ़ोन के अंदर ऐसा नहीं देखा है, ऑलमोस्ट सभी फ़ोन 5G से 4G के अंदर स्विच मार देते हैं। मे बी ये जियो का प्रॉब्लम भी हो सकता है जो फ्यूचर में जियो फिक्स कर सकता है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो Moto Edge 50 neo का जियो 5G test के बारे में। मुझे उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूलें, साथ ही में शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।